नमस्कार मित्रुक पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वाकत है हमारे इस चेनल में जिसका नाम है देशी भक्ती और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं मेश राशी वाली लड़कियों के वारे मैं ऐसी बाते जो की शायद आपको नहीं पता हूँ इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाटसेप पर जरूर शेयर कीजिए म्याव में गजब की सामर्थे होता है अपने इस गुण के कारण ही वे मुश्किल परिस्सितियों पर भी काबू कर लेती है इनकी खासियत होती है कि वे अपनी समस्याओं को आत्म निर्भरता से सुलजाना पसंद करती है मेश राशी वाली स्त्रियों को अपने निर्णयों और जीवन में पूर्षों का हस्तक्षे पसंद नहीं होता अपनी खूपसूर्ती से मोह लेने वाली ये महिलाएं पूर्षों को अपने अनुसार चलाना अच्छी तरह से जानती है जिन्दगी को पूरे जोश और उत्सा से जीने वाली इन महिलाओं के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता कुछ कर दिखाने का जज़वा इन में हमेशा दिखाई देता है कठिन परिस्तितियों में भी ये महिलाएं सकार अत्मक्ता को खत्म नहीं होने दे दी दोस्त के साथ दोस्ती और दुश्मन के साथ दुश्मनी इनकी जिन्दगी का फलसफा होता है कभी कभी अपने स्वार्थ के लिए इस्तिरियां आपको धोखा भी दे सकती है इन पर भरोसा जरा सोच समझ कर ही करें मेश राशी की महिला से विवाह करना फाइदे का सोदा साबित हो सकता है यह आपके घर को अच्छे से समाल सकती है बेहतर कुख होने के साथ साथ यह घर को भी साफ सुतरा रखती है मेश राशी वाली महिलाओं का माथा और मुख काफी सम्मेदनशील होता है इन जगहों पर चुम्बन लेने से वह सेक्स के प्रती जादा उत्तेजित होती है उनके बालों, होटों और गालों पर चुम्बन करना उन्हें सेक्स के प्रती उत्तेजित करता है इस राशी की स्त्रियों में असुरक्षा की भावना भी पाई जाती है यह जल्दी से किसी पाशी वली महिलाओं का सौभाव देखने में आपको कठोर लग सकता है लेकिन वास्तविक्ता यह होती है कि यह अंदर से काफी सम्वेधनशील होती है इनके लिए सच्चाई और खरापन बहुत एहम होता है इन्हें ताकतवर जीवन साथ ही पसंद होता है जो हार जीत का खत्रा मोल लेने को तयार रहता हो साथ ही उसमें हर मुश्किल से निकलने की कला हो इस तरह इस वीडियो में हमने आपको बताया मेश राशी की महिलाओं के बारे में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाटसिप पर जरूर शेयर कीजिए देशी भक्ती चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस तरह के वीडियो पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाईए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार